इस कहानी में हमने अब तक देखा की, इतना कहकर अनाया अपने जगह से उठ खड़ी हुई इस वक्त उसके आँखों में बदले की आग साफ दिखाई दे रही थी तभी, उसके कमरे का दोर नोख हुआ जिसे देख कर वो अपने चेहरे के एक्स्प्रेशन बदल देती है और खुद को नॉमल कर, कमरे के बाहर जो भी है उसको अंदर भुलाती है, कमरे के अंदर देवांश मोरे एंटर होता है, कमरे में एंटर होने के बाद वो डोर लॉप करके अनाया के सामने आकर, अपने हाथ में मुझूद फोन में एक वीडियो अन करके अनाया के सामने कर देत अब आगे अनाया देवांश के हाथ से उसका मूबाइल लेकर उसके मूबाइल में चल रही वीडियो को ध्यान से देख रही थी पूरे वीडियो को देख कर अनाया के चहरे पर देविल स्माइल आ जाती है अनाया के चहरे आई उस देविल स्माइल को देख कर देवांश के च शामत आने वाली है बेहत दिनों के। बाद देविल क्वीन अपने असली अवतार में आ रही थी और अब को भी उसके रास्ते में आएगा उसकी शामत आने वाली है। उसको इतना दिन शान्त रहना किसी को राज नहीं आया। इसलिए उसे पंजा मार रहा था उसके साथ इतने साल रहने के बाद भी कोई अगर इस देवी क्वीन को ना समझ पाए तो अब। क्या ही कर सकते हैं। देवांश अपने मन ही मन बाते कर रहा था कि तभी उसके कान में अनाया की आवाज आती है जिसे सुनकर वो उसकी तरफ. देखता है अनाया अपने हाथ में पकड़े फोन में चल रही वीडियो की तरफ देखकर देविल स्माइल करते हुए कहती है. देवांश अब वक्त आ गया है शिकार पर जाने का हाथ में बेहत खुजली हो रही है कबसे किसी को तपकाया ही नहीं ना. अब जब दुश्मन खुद चल कर हमारे पास आ रहा है तो अब हम क्या ही कर सकते हैं. वही देवांश कुछ कहता उससे पहले ही उसके सामने से तेजी से एक साया गुजरता है और वो अनाया के सामने. खड़े होकर कहता है हाँ ये बात तो तुम बिलकुल सही कह रही हो अनू बेहत दिन हो गए किसी को तपकाये मेरे हाथ. मैं भी बेहत खुजली हो रही है. सामने वाले ने इतना ही कहा था कि देवांश का मूँ बन गया वो सामने वाले इंसान के चेहरे को देख कर खुद मैं. ही बढ़ बढ़ता है अब बस उसकी ही कमी थी हाथ में खुजली हो रही है तो बजार में बहुत सारी खुजली की दवाई है लेकर लगा लेती इतना कहकर वो अजीब अजीब मून बनाने लगता है वही अनाया की जब नजर देवांश और जाती है तो उसके हिलते होटों को और उसके चेहरे के बदल रहे हाव भाव को देखकर वो समझ गई थी कि देवांच क्या बड़ बड़ा रहा है वो अपना सर जटक देती है जैसे कहना चाहो कि उसका कुछ नहीं हो सकता वो देवांच से अपनी नजरे हटा कर वो अपने सामने खड़े साई की तरफ देखकर उससे कहती है तुम यहां और क्या कर रही हो तुमको जो काम सोपा था वो हो गया अनाया की बात पर वो लड़की अपना सरहा में हिलाती है और अनाया की तरफ देखकर अपने बालों को बड़े ही स्टाइल मैं जटकर कहती है अनू तुमने मुझे काम दिया और मैंने वो पूरा ना किया ऐसे कभी हो सकता है इतना कहकर वो अपने पॉकेट से एक डॉक्यूमेंट की कॉपी निकाल कर अनया के सामने करती है और कहती है इसमें वो सब इंफॉर्मेशन है जिसकी तुमको जरूरत थी अनाया अपने सामने खड़ी लड़की के हाथ से डॉक्यूमेंट की कॉपी लेकर चेय पर बैठ जाती है और उसे खोल कर पढ़ने लगती है जैसे जैसे वो पढ़ रही थी उसके चेहरे के एक्सप्रेशन बदल रहे थे पूरे डॉक्यूमेंट को पढ़ने के बाद वो उस डॉक्यूमेंट की कॉपी अपने सामने के टेबल पर पटकते हुए खड़ी होती है और अपने रूम से गुस्से से बाहर जाने के लिए निकलती है देवांश और उस लड़की की नजरे अनाया के उपही थी और डॉक्यूमेंट में मुझूद उसके चेहरे के बदल रहे एक्स्प्रेशन को वो दोनों अच्छे से नोटिस कर रहे थे देवांश के तो कुछ समझ मैं नहीं आ रहा था पर वो लड़की अच्छी तरह से समझ रही थी और वो जब उसको उन डॉक्यूमेंट्स को गुस्से से टेबल पर पटक कर उसको रूम से बाहर जाते हुए देखती है तो जल्दी से उसके रास्ते में आकर अपना हाथ फैला कर खड़ी हो जाती है उसे रूम से बाहर जाने से रोकती है देवांश को तो कुछ समझ मैं ही नहीं आ रहा था कि ऐसा क्या था उस डॉक्यूमेंट्स में जिसे पढ़कर अनाया इतने गुस्से में आ गई थी वो इसी कन्फ्यूजन में अपनी जगह खड़ा होकर कभी टेबल पर बढ़े उस डॉक्मेंट्स को तो कभी अनाया को देख रहा था वही अनया जो रूम से बाहर जाने के लिए अपने दोर तक पोहच गई थी कि तभी उसके सामने किसी को उसका रास्ता रोक कर खड़ा होते देखकर उसकी आँखे गुस्से से लाल हो गई थी वो अपनी लाल आखों से अपना रास्ता रोके हुए इंसान की तरफ देखती है उसको देखकर वो अपनी लाल हो चुकी आखें उसके उपर टिका कर अपनी कोल्ड आवाज में उससे कहती है मुसकान सामने से हटो मुसकान वही लड़की है जिसने अनाया को वो डॉक्यूमेंट्स दिये थे जिसे पढ़कर ही वो इतने गुस्से में अपने रून से बाहर जा रही थी और उसको रोकने के लिए मुसकान उसके रास्ते में खड़ी थी वो अपने चमकते दातों को उसको देखा रही थी पर जब उसकी नजर उसके लाल आखों और गई और उसकी वो कोल्ड आवाज सुनकर मुसकान की रीट की हाड़ी तक कापने लगी थी उसके माथे पर थंड़ा पड़ती आ गया था वो अंदर से बहुत दर गई थी अनाया के गुस्से से वो अच्छी तरह से वाकिफ थी पर इस वक्त वो गुस्से मैं अनाया को कुछ भी गलत नहीं करने दे सकती नहीं तो वो ही मुसीबत मैं पर सकती थी इसलिए वो अनाया के बैक के लिए ही उसके सामने अपने दर को कभी करके उसके अपने सामने से हटने को कहने के बाद भी वो अपने जगह से एक कदम भी साइड नहीं हटती अनाया जो पहले से गुसा थी और वो मुस्कान को अपने सामने से हटने को कहने के बाद भी अपने सामने हटता न देख वो सोनी गुस से बाती नजर उसके उपर डाल कर अपनी तेज आवाज मैं उससे कहती है मुस्कान तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा रास्ते से हटो मेरे अभी मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है तुम्हारी बक्वास सुन का हटो रास्ते से अनाया की गुस्से बरी आवाज सुनकर देवांश अपनी जगह से तेजी से टेबल पर पढ़ा वो डॉक्यूमेंट्स पढ़ने लगता है वही अनाया की गुस्से से बरी आवाज सुनकर पहले ही डरी हुई मुस्कान और डर रही थी फिर भी वो उसके सामने से नहीं हटी अपने डर पर कभी करते हुए वो अनाया की तरफ देखकर अपने सीरियस फेस के साथ उससे कहती है अनू तुम अभी गुस्से मैं हो जिससे तुम बिन कुछ सोचे वो करने जा रही हो जिसके बाद तुम्हारी मुसीबाते और बढ़ेगी और मैं इसे होने नहीं दूनगी मैं तुम्हारे रास्ते से नहीं हटने वाली तुम इस रूम से बाहर नहीं जा सकती हो अभी इतना गुस्सा होने का सही ताइम नहीं है शांत दिमाग से सोचो अनू उसने इतना ही कहा था कि अनाया जो उसकी बाते ध्यान से सुन रही थी उसकी आखों में अभी भी गुस्सा था उसके उपा मुसकान की बातों का कोई असर ही नहीं हुआ उसके सामने तो बार-बार उस डॉक्यूमेंट्स में जो था वही उसको अपने आखों के सामने दिखाई दे रहा था जिससे उसका पहले से ज्यादा बढ़ गया था उसने गुस्से को कंट्रोल करने के लिए अपने हाथ की मुठ्ठी कसकर बांध दी थी जिससे उसके नाखुन उसकी हथेली में चुब रहे थे जिससे उसके हथेली मैंसे खून निकलने लगा था अनाया का गुस्सा वक्त के साथ बढ़ता ही जा रहा था जिससे उसको अपने हथेली से निकल रहे खून की तरफ ध्यान ही नहीं गया अनाया गुस्से मैं मुस्कान को अपने रास्ते से हटा कर डोर खोलने ही वाली थी कि कोई उसका हाथ पकड़ कर उसको रोक देता है खुद को फिर किसी के थरू रोकते देखकर अनाया अपनी लाल आँखों को कसकर बंद कर देती है और उस सक्स की तरफ मुड जाती है जिसने उसका हाथ पकड़ा था वो बिना उसकी तरफ देखकर अपनी आवाज नौमल करके उस से कहती है मुस्कान मैंने कहा ना मेरे रास्ते में आओ क्या तुमने कसम खा रखी है कि तुम मेरी बात आजमान ने ही नही वाली वही अनाया इतना कहकर अपनी बंद आखे खोल कर अपना हाथ सामने वाले से छुडाने ही वाली थी कि तभी उसकी नजर सामने वाले इंसान की नजरे से जाकर मिल गई जिससे अनाया का गुसा पल बर मेच्छू मंतर हो गया था अनाया का गुस्सा अब शान्त हो गया था वो बस एक तक अपने सामने खड़े सक्स के आगों में ही देख रही थी वही मुस्कान जो अनाया के अपने सामने से हटने से एक तरफ गिर गई थी वो अपने जगह से उठकर अनाया को रोकने के लिए उसकी तरफ बढ़ ही रही थी तभी उसकी नजर आयान पर चली जाती है जिसने अनाया को बाहर जाने से रोक लिया था जिसे देखकर मुस्कान राहत की सास लेती है और खुद से ही कहती है अच्छा हुआ आयान सही ताइम पर आगया नहीं तो उस देविल को रोकना बिहद मुश्किल होने वाला था इसे गुस्से में कुछ दिखाई नहीं देता चाहे वो फिर गुस्से में खुद का ही नुकसान क्यूं न कर ले देवांश जब मुस्कान के द्वारा अनाया को दिये हुए डॉक्यूमेंट्स पढ़ता है तो उसके चेहरे पर भी गुस्सा आसामी से देखा जा सकता था पर उसने गुस्से में अपना आपा नहीं खोला था उसे अब समझ में आया की मुस्कान क्या अनाया को रोक रही थी और वो अच्छे से जानता था इस वक्त अनाया को बस एक ही सक्स रोक सकता है और वो और कोई नहीं बलकि अयान ही है इसलिए वो जल्द से अयान को मेसेज करके अयाना के रूम में बुलाता है देवांश का मेसेज पढ़कर अयान जल्द ही अयाना के रूम में उन दोनों के रूम में एंटर करने के लिए जो सीक्रेट डोर था उससे अंदर आता है रूम में आते ही उसका ध्यान मुस्कान पर जाता है अनाया को रोक रही थी पर अनाया इस वक्त बेहद गुश्से मैं थी वो बिना मुस्कान की बात सुने उसे अपने रास्ते से साइट करके दोर खोल कर बाहर जाने ही वाली थी की देवांश के उसे रोकने को कहने पर वो जल्दी से आगे बढ़ कर उसका हाथ पकड़ कर उसको रूम से बाहर जाने से रोकता है अयान अनाया का हाथ पकड़ कर उसको सोफे पर बिठा कर खुद उसके पास बैच जाता है वो एक नजर अनाया की तरफ देख कर देवांश की तरफ देखता है तो देवांश जल्दी से अपने हाथ में मुझूद डॉक्यूमेंट्स उसके आगे करता है अयान उस डॉक्यूमेंट को लेकर पढ़ने लगता है जैसे ही वो उसे पढ़ रहा था वैसे वैसे उसके चेहरे के एक्स्प्रेशन बदल रहे थे अनाया का गुस्सा शांत करके अयान उसको अपने साथ कमरे में मुझूद सोफे पर बैठाता है कर उससे कुछ दूरी पर खड़े देवांश की तरफ देखता है उसके अपनी तरफ देखता पाप कर देवांश समझ जाता है कि वो क्या कहना चाहता है देवांच अपने हाथ में पकड़ा document उसकी तरफ बढ़ा देता है अयान देवांच से documents लेकर पढ़ने लगता है जैसे जैसे वो page पलट रहा था वैसे वैसे उसके चेहरे के expression बदर जाते है उन documents में जो information थी उसे पढ़ कर अयान अयाना का गुस्सा होना समझ सकता था आखिर कोई भी उसकी जगह पर जो और उसे जब पता चले वो जिस फैमली को बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा रही है उनको सेफ रखने के लिए उसने क्या क्या नहीं किया उसी फैमली के कुछ लोग उसको मारने पर तुले है उसे गगदारी कर रहे है अयान को भी इस बात पर बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा था पर जब से अनाया का एक्सीडेंट हुआ था तब से वो सारी फैमली के एक्स्प्रेशन उनकी हरकते नोटिस कर रहा था जब से उसे मायरा के बारे में पता लगा था तब से और उसे भी अनाया के बड़ी मॉम और बड़े पापा पर शक होने लगा था और आज उसका शक येकिन में बदल गया था अपने सामने के documents में मुझूद information with proof देख कर अयाना इस वक्त अयान की तरफ ही देख रही थी वो बिना देवांश और मुस्कान के उसके सामने होने की परवा किये किसी छोटे बच्चे की तरह अयान की गोद में जाकर बैच जाती है और अपना सर उसके सीने में रख कर उसका tight hug करती है और उस कहती है आयू आपने देखा न बड़ी मॉम ऐसा कैसे कर सकती है और वो ही नहीं बड़े पापा भी उनके साथ है क्यूं आयू, क्यों, इतना कहकर वो अयान के सिने में लगकर ही रोने लगती है अयान उसका कुछ नहीं कहता उसका अपने बाहों में अच्छे से एज़स्ट कर उसके बालों में हाथ फिराने लगता है और एक हाथ उसके पीट की सहला रहा था अयान इस वक्त आयाना के अंदर जो भी गुस्सा है वो सारा बाहर निकलना चाहता था जिसके बाद वो शांत मन से फिर से गलत के खिलाफ अपने दुश्मनों से लड़ सके वही मुसकान और देवांश की भी आखे अनाया को एसे देख कर नाम हो गई थी वो दोनों ही हरपल उसके साथ होते थे किसी साय की तरह वो दोनों कभी किसी के सामने नहीं आये थे अंधेरे मई रहकर ही उसकी प्रोटेक्ट कर रहे थे और वो दोनों अच्छे से जानते थे अनाया ने अपने फैमली के लिए क्या क्या किया था और उसने तो अपने बड़ी मौम को मा का दरजा दिया था वही उसके पीठ में खंजर खोफ रही थी उसको फैमली ही उसके खिलाव सरियंत्र कर रही थी जिसे दुश्मनों से बचाने के लिए उसने क्या क्या किया था अनाया इस वक्त अयान के गले लगे हुए सुभख रही थी उसके दिमाग इस वक्त बेहत कुछ चल रहा था अयाना खुद से ही कहती है ईशा मतलब पिछले जन्म में उस बांब ब्लास्ट में सुर्भी ही नहीं बलकी उसका साथ बड़े पापा और बड़ी मॉम ने दिया था वो दोनों ही उस बांब बलास्ट में मारे नहीं थी दोनों ही जिंडा थे यानी की जहा तक मुझे याद आ रहा है बड़ी मॉम और बड़े पापा की ही बॉड़ी बेहत खराब हालत में थी पर वो दोनों एसे कैसे कर सकते थे और लव और कुश भाई दोनों तो उनके ही बच्चे है ना तो फिर उनने खुद के ही बच्चों को उस ब्लास्ट में से क्यूं नहीं बचाया क्या कुछ ऐसा है को मुझे से चुट रहा है मुझे पहले तो सिया मित्तल की सारी जानकारी निकलवानी पड़ेगी उसके बाद ही आगे क्या करना है उस बारे मैं सोचना पड़ेगा वैसे भी अब 5 दिन की बाद है उसके बाद तो हम इंडिया जाने वाले हैं वो ये सब सोच ही रही थी कि तभी अयान की आवाज से वो अपने सोच से बाहर आकर उसकी तरफ देखती है को की बड़े प्यार से उसके बालों को सहलाते हुए उससे कह रहा था अनु देखो अब जब सारी सच्चाय तुम्हारे सामने है तो अब तुम जो भी निर्नय लेना चाहती हो वो भावना वो मैं बहकर मत लेना हा वो तुम्हारी बड़ी मॉम और बड़े पापा है पर वो दोनों ही गलत है वो दोनों तुमको और तुम्हारे परिवार को धोखा दे रहे है और वैसे भी अंकल के उपा पहले जो जानलेवा हमला हुआ था मुझे लगता है उसमें भी देवराज मितल का हात है वो जैसे दिखते है वैसे है नहीं अपने चेहरे पर मुखवाता लगाए हुए है आगे को भी करना है बेहद ही सोच समझ कर फैसला लेना की क्या करना है मैं हर समय तुम्हारे साथ रहूंगा हरदम तुम्हारी परचाई बनके ये सब अयान उसके आखों में देख कर कह रहा था दोनों ही एक दूसरे के आखों में देख रहे थे जहापर बस प्यार ही प्यार था बाकी किसी के लिए जगह ही नहीं थी अयान अयाना के माथे पर किस करता है फिर उसके चेहरे को साफ करके अपने सामने खड़े देवांश और मुस्कान को देखता है जो उनकी तरफ ही देख रहे थे अयान के उनके तरफ देखने से दोनों ही उसको अपनी बत्तीसी दिखा देते है उनको एसे देख अयान अपनी कोल्ड आवाज में कहता है अब जब तुम दोनों का कोलगेट की एड़टाइज मैट करके जो गया हो तो काम की बात करें दोनों ही अयान की बात सुनकर अपना मुऊ बनाकर अपना सरहा में हिलाते हैं जिसे देखकर अयान एक बार अपने सीने मैं अपना चेहरा छुपाए बैठी आयाना को देखता है गिर देवांश और मुस्कान की तरफ देखकर कहता है अब तुम दोनू ध्यान से मेरी बात सुनो मुस्कान तुम अपने सबसे वफादार आदमी को आज ही इंडिया बेज कर सिया मित्तल की जन्म से लेकर अभी तक की सारी जन्म कुंदली निकलने को कहो उसके पास बस फाइफ दिन है हम इंडिया पिहाचने से पहले सारी इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए मुस्कान अयान की बात सुनकर अपना सरहा में हिलाती है और कहती है येस बॉस मैं अभी रौकी को इस काम पर लगाती हूँ इतना कहकर वो वहा से बालकनी की तरफ चली जाती है उसके वहा से जाने के बाद अयान देवांश की तरफ देख कर कहता है मैं जानता हूँ कि तुमने अनुके कहने के बाद आइलेंड की सुरक्षा बढ़ा दी है पर मायरा ने उन तक आइलेंड में एंटर करने का सीक्रेट रास्ता उनको बता दिया है सुर्भी राजावत और उसको वो बॉइफ्रेंड डेविड तेजी से आइलेंड की तरफ बढ़ रहे है मायरा ने उन तक बस उतनी ही इंफॉर्मेशन बेजी है जितना उसे पता थी पर बाद मैं अनाया के कहने पर तुमने दाख मैंशन और आइलेंड को सिक्योरिटी बढ़ा दी है उसको पार करके उनका यह आना इंपॉसिबल है हमको इनको इस आइलेंड से बाहर बस टू दिनके लिए रोक कर रखना है और हमारी जो सिक्योरिटी है उससे वो आसानी से आइलेंड मैं एंटर नहीं कर पाएंगे फिर भी तुम उनकी हर एक हरकत पर नजर रखना और इंडिया जाने की सारी तयारी कर लेना इंडिया में जाकर हमारी सिक्योरिटी की भी एसे ही देवांश को कुछ इंस्ट्रक्शन देने के बाद देवांश वहाँ से चला जाता है उसके जाते ही मुसकान अयान के. सामने आकर खड़ी हो जाती है उसे देखकर अयान बिना किसी expression अपने प्लेन चेहरे के साथ उससे कहता. है फाइव दिन जब तक हम इंडिया नहीं जाते तब तक इसी मेंशन में रहकर तुमको सिया मित्तल, देवराज मित्तल और मायरा. पर नजर रखनी है उनकी पलपल की खबर मुझे चाहिए. अयान की बात सुनकर मुसकान बड़ी ही स्टाइल मैं अपने बालों को जटित कर अयान से कहती है येस बॉस ये तो मेरे. बाए हाथ का काम है आपको उन तीनों की पलपल की खबर मिल जाएगी. इतना कहकर वो अयान की गोद में बैठी अयाना की तरफ देखती है और फिर अयान की तरफ जो की उसको अपनी आखे छोटी. करके गुर रहा था जिसे देखकर वो सकपका जाती है अयान को अपने दाथ दिखाकर अपना सर खुजलाती हुई कहती है. बॉस वो मुझे अभी कुछ याद आया तो मैं चलती हूँ इतना कहकर वो अनाया के रूम से एसी बागी की जैसे उसके पीछे कोई पागल कुटा पड़ा हो उसको एसे भागते देख अयान के चेहरे और छोटी सी स्माइल आ जाती है मुसकान अयान के रूम से बाहर जाकर अपने दिल पर हाथ रख कर कहती है आज तो बाल बाल बचे तू भी ना मुसकान क्या जरूरत थी तुझको शेर के मून में हाथ डालने की वो तो अच्छा हुआ तुम्हारे मून से कुछ पवित्रवानी बाहर नहीं आई नहीं तो आज तो तुम्हारी खेर नहीं थी वो ये सब खुद से ही कह रही थी तभी उसको सिया मित्तल अपने रूम से छुपके से निकल कर कही जाती हुई दिखी जिसे देख कर अभी जो हुआ सब भूलकर मुस्कान अपने कामप पर लग गई वो भी किसी ट्रेंज जासूस की तरह बिनासिया की को पता चले उनका पीछा करने लगी वही दूसरी तरफ अनाया के कमरे में अनाया अभी भी अयान की गोद में उसके सीने में अपना सर रखे हुए बैठी थी अयान एक हाथ उसके पीछ पर था और दूसरा उसके बालों को सहला रहा था अयान अनाया का चेहरा अपने सामने करता है और उसकी आँखों मैं देखकर कहता है बेबी मैं हूँ ना आपके साथ सो रिलेक्स बुल जाओ अभी जो कुछ भी हुआ तुम मिन सबको मुझ पर छोड़ दो तुम बस अपना कर्तव्य पर भ्यान दो तुम को उस महाशिक तिशाली हीरे की रक्षा करनी जैसे हमें उसके आने की खबर मिल गई है वैसे ही उस हीरे को पाने के पीछे जो काली शक्तियां पड़ी है उनको भी तो पता चल गया होगा वो भी तो उसको हासिल करने के लिए प्रयास कर रहे होंगे इसलिए तुम बस अपना सारा ध्यान उस तरफ रखी बाकी सब मैं सबल लूंगा डोंट वरी इतना कहकर अयान उसके माथे पर किस करता है उसके ऐसा करते ही अयाना की आँखे अपने आप बंद हो जाती है जिसे देखकर अयान के चेहरे पर हलकी सी स्माइल आ जाती है अयान अनाया की बंद आखों पर अपने होंथ रख देता है अनाया की आखों पर किस करने के बाद वो अनाया के हलके गुलाबी हो चुके गालों पर बारी बारी किस करता है उसके बाद वो अनया का चेहरा पाने दोनों हाथ में लेकर उसके लाल होटों पर अपने होटों को रख देता है आयान बड़े ही प्यार से अनया के होटों को चूंग रहा था आयाना आयान के होटों को अपने होटों पर महसूस कर अपनी आखे खोल कर उसे चेहरे की तरफ देखती है जहां अयान अपनी आखे बंद करके उसके होटों को प्यार से किस कर रहा था अयाना भी अपने दोनों हाथों का हार बनाकर अयान के गले में डाल कर अयान की किस में उसका साथ देने लगती है जिससे उनकी वो छोटी सी किस एक पैशनेत किस में बदल जाती है करीब 30 मिनट तक एक दूसरे को किस करने के बाद दोनों ही एक दूसरे अलग हो जाते हैं अयान अयाना के गालों को अपने हाथों से रब कर रहा था साथ मैं वो प्यार से अनाया को देख रहा था वही अयाना अयान की नजरों को ज्यादा देर तक सहन नहीं कर पाती उसको बेहद शर्म आ रही थी वो अपना चेहरा अयान के सिने में छुपा लेती है उसको ऐसा करते देख अयान हसने लगता है जब अयाना के कान में अयान की हसने की आवाज आती है तो वो वैसे ही अयान के सिने से लगे हुए अपना सर उपा करके उसके चेहरे की तरफ देखकर एक हाथ से उसके सीने पर मरते हुए कहती है आयू आप बिहद गंदे हो आप मुझ पर हस रहे हो very bad इतना कहकर अयाना अपना मून फुला लेती है वही अयान अनाया के पाई से फूले हुए चेहरे को देख कर उसके दोनू फूले हुए गालों पर किस करता है और कहता है बेबी मैंने क्या किया वो तो आप एसे मेरे सामने शर्मा रही हो बाहर तो बड़ी शेर्नी बनती हुई फिरती हुँ तब अब क्या हुआ एक छोटा सा किसी तो किया था और वो तो हम हमेशा करते है उसमें नया क्या होता है फिर भी आप हमेशा एसे ही शर्माते हो और मेरे साइन में अपना सर छुपा लेते हो और उपस ये शर्म से लाल हो गए आपके ये गाल मुझे आपके तरफ और अट्रेक्ट करते है इतना कहकर वो अयाना के गालों पर अपने होट फिराने लगता है जोकी कश्मीरी सेप की तरह लाल हो गए थे वही अयान की बाते सुनकर अयाना को तो आगे क्या बोले समझ मैं ही नहीं आ रहा था वो अयान की इंटेंस नजरे खुद को पाकर हमेशा शर्मा जाती थी अयान अयाना का चेहरा अपने चेहरे के सामने लेकर उसकी आँखों मैं देख कर कहता है बेबी I love you मैं आपसे बेहर ज्यादा प्यार करता हूँ आप मेरी जान हो इतना कहकर वो अपने होटों को अयाना के होटों पर रख कर उसको पैशनेटली किस करने लगता है वही अयाना तो अयान के एसे प्यार के confirmation से उसकी तरफ प्यार से देखे जा रही थी और अयान के एसे उसके होटों को किस करने से वो अपने होश में आकर किस में उसका साथ देने लगती है दोनों पैशनेटली एक दूसरे को किस कर रहे थे अयान के दोनों हाथ अयाना के टॉप के अंदर से उसके कमर को सहला रहे थे वही अयाना के हाथ अयान के बालों में चल रहे थे दोनों ही सब कुछ भूलकर एक दूसरे को किस कर रहे थे वो दोनों ही एक दूसरे को प्यार करने में गुम हो गए थे वही दूसरी तरफ सुर्भी और डेविड अपने टीम के साथ उस आइलेंड के 1000 किलोमीटर्स की दूरी पर खड़े थे क्यूंकि ऐसे अयाना की सिक्योरिटी स्टॉट होती थी जिसे वो आसानी से तोड नहीं सकते थे उनको अगर आइलेंड और पोहचना है तो उनको सबसे पहले अपने साथी के मैसेज का इंतजार करना था सुर्भी ने अपने साथी यानी की मायरा को उनके आने का सिग्नल बेज दिया था जिसे देख कर ही मायरा ने आइलेंड में कैसे एंटर करना है उस सबके बारे में सारी information उस mini robotic butt के जरिये उनकी तरफ बेज दी थी सुर्भी और देविड इस वक्त अपने boat पर खड़े थे और मायरा के message का वैट कर रहे थे सुर्भी को वैट ही नहीं हो रहा था वो उस boat पर ही एक जगा से दूसरी जगा गुम रही थी करीब पिछले आधे घंटे से सुर्भी यही कर रही थी उसको एसे परेशानी में गिंते हुए डेविड एक जगा बैठ कर देख रहा था जब काफी देर तक सुर्भी येसी ही एक जगा से दूसरी जगा गुमते देख कर डेविड उसके पास आकर उसका अपने गोध में उठा कर उसको बोट के अंदर बने हुए रूम में लेते जाते हुए कहता है बेब्स मायरा का मेसेज आ जाएगा तुम खुद को इतनी तकलीफ क्यूं दे रही हो सुर्भी कुछ कहने ही वाली थी कि डिविव उसको चुप कर देता है और उस बोट के अंदर बने हुए रूम में ले जाकर बैद पर लेता देता है और खुद जाकर रूम को लॉक करके उसके पास आ जाता है सुर्भी अब तक बैद पर उठकर बैथ गई थी और डेविड को अपने पास आता देख रही थी वही डेविड के आखों में उसे अपने लिए अजीब से एहसास दिख रहे थे जिसे देखकर वो समझ गई थी कि डेविड उससे क्या चाहता है पर वो अभी डेविड जो चाहता था हो बिल्कुल भी नही चाहती थी इसलिए वो बैद से उठकर खड़ी होती है और डेविड को कुछ बोलने के लिए अपना मून खोलते है तभी डेविड उसके पास आकर अपना एक हाथ उसके सर के उंचे लेकर उसके चेहरे को अपना चेहरे के सामने करता है और एक हाथ से उसकी कमर को टाइट पकड़ कर खुद से सटा देता है और सुर्भी के कुछ बोलने से पहले ही अपने सक्त होटों को उसके मुलायम होटों और रख देता है सुर्भी जो बोलना चाहती थी वो उसके मूह में ही रह गया पर वो अपने मन ही मन डेविड को कोस रही थी आज उसको डेविड की गल्फ्रेंड बने का पास्तावा हो रहा था पहले पहले तो उसको डेविड का साथ उसका प्यार करना अच्छा लगता था पर समय के साथ वो अब डेविड से उप गई थी इसलिए उसने पार्थ को अपने जाल में फसा लिया था और अब तो वो पिछले महीमे से डेविट के साथ ही उसे पहले पहले उसके साथ इंटीमेट होना अच्छा लगता था पर डेविवड एक बार सुरू हो गया तो रुखता ही नहीं था जिससे उसकी सारी एनजी खत्म हो जाती थी सुरू भी बस अपने फायदे के लिए डेविड के साथ थी नहीं तो वो उसको कब का डिप्चर करके बाग जाती वही डेविड भी सुरू के बदलते बेहेवियर से सब समझ रहा था पर उसको उससे कोई फर्क ही नहीं पढ़ रहा था उसके लिए सुरू बस उसकी फिजिकल नीद पूरे करने की चीज थी और उन दोनों का मकसद एक ही था इसलिए दोनों साथ थे वैसे भी डेविड के सामने सुरू की एक उसका साथ देने लगती है कुछ ही समय बाद दोनों के ही कपड़े उस कमरे में बिखरे पड़े हुए थे इस कमरे में दोनों की गहरी सासों की और सुर्भी की आहे भरने की आवाज बूंज रही थी वही दूसरी तरफ काली शक्तियों का मालिक कालकेय उसी के साथ उसके सा राजावत और जॉन सभी उस वक्त काली पहारी के नीचे खड़े थे अब उनको अपने सामने दिख रही उस बड़ी पहारी को चरना था। कहता है विक्रांत मुझसे नहीं होगा इतनी बड़ी पहारी पैदल चरना और देखो तो सही। सारी पहारी ही काली है रहा पर दिख रहा हर एक पेड का कलर भी काला है और वो देखो वो कितना अजीब सा। पक्षी है जो की पूरा काला है प्रिथवी पर तो बस कोई का कलर ही काला होता है और यह पर तो देखो सभी काले। कलर का है देख कर हो डर लग रहा है। विनीत उसकी बाते सुनकर एक बार उसको गुर कर देखता है फिर अपने सक्ट चेहरे के साथ उससे कहता है जोन। Behave Yourself हमें ये पहाडी को पैदल ही चड़नी है जिसके बाद ही हमें अपने सारे सवालों के जवाब मिलने वाली है और हमें इस पहाडी पर जी हमारी शक्टिया मिलने वाली है। उसने बस इतना ही कहा था कि काली उन दोनों के बीच में आकर कहता है जॉन मैंने तो तुम्हारे बारे में बेहत कुछ सुना था पर तुम तो बस इतनी सी पहारी को देख कर ही दर गए और किसी छोटे बच्चे की तरहरो रहे हो। काली की बात सुनकर जॉन उसकी तरफ गुस्से मैं देख कर कहता गई तुम तो कुछ बोलो ही मत काली ये पहारी बिलकुल। तुम्हारे नाम की तरह काली है और मैं कोई छोटे बच्चे की तरहरो नहीं हो रहा है मैं एक सीधा साधा इंसान हूँ। तुम्हारे तरह नहीं हूँ समझे तुम्हारे पास तो शक्तिया है तुम तो अपने शक्तियों की मदद से आसानी से ये खाली पहारी चाद सकते हो। उसकी बात सुनकर काली उससे कहता है बात तो तुम्हारी बिलकुल ठीक है पर इस पहारी पर चड़ने के लिए हम अपन मत तुम तीनों को अपनी शक्तियां भी मिलने वाली है उसकी बात सुनकर जॉन कहता है वो तो बात एसी है अगर तुम भी हमारे साथ पैदल ही चलने वाले है तो कोई बात नहीं मुझे लगा कि हम पैदल चलने वाले हो और तुम और कालकेयर अपनी शक्ती का इस्तेमाल करके इस पहाडी के उपर जाने वाले हो वही करने जो कपसे जॉन काली और विक्रांत को आपस मैं बढ़ बढ़ते हुए देखता है तो वो अपनी कड़क आवाज मैं कहता है काली जॉन अगर तुम दोनों का हो गया हो तो अब हम आगे बढ़ें कालकेयर की कड़क आवाज सुनकर काली और जॉन दोनों ही दर से काप गए और कालकेयर की बात सुनकर बिना आगे कुछ बोले चुप चाप अपना सर हिला कर उसके पीछे पहाडी को चड़ने लगे आरुशी राजावत अपनी कार सुनसान रास्ते पर दोड़िये का रही थी और उसकी कार की कुछ ही दूरी पर कोई उसकी कार का पीछे कर रहा था इस बात से अंजान वो अपनी ही दून में अपनी कार चला रही थी कुछ ही समय उसकी कार एक छोटे से घर के आगे आकर रुकती है जिसके आस पास दूर दूर तक कोई भी दूसरा घर नही था वो एकलोता ही घर था उस एरिया में आरुशी अपनी कार से उतर कर सीधा उस घर के अंदर एंटर करती है बेहद ही सिंपल छोटा पर बेहद ही खूबसुरत दो मंजला घर था आरुशी उस छोटे से घर के अंदर एंटर करके दूसरे मंजल में बने एक कमरे में एंटर करती है, उस कमरे में एंटर होते ही उसकी नजर बैट पर सो रहे इंसान पर पढ़ जाती है जो की बिना किसी चिंता के आराम से सो रहा था, आरुशी उस इंसान के चेहरे को देखते ही अपना सारी टेंशन गुसा परेशानी भूल जाती है आरुशी क नजर जबोस। इंसान के चेहरे पर दिख रहे सुकून पर जाती है तो उसे गुस्सा आने लगता है वो खुद से ही कहती है देखो तो. कैसे सुकून से सो रहा है मेरी नीद उड़ा कर मैंने उसे कहा कहा नहीं दुंड़ पर आखिर मैं मिला भी तो कहा इस। छोटे से घर मै जिसके आसपास ना तो कोई घर है और नहीं कोई इंसान दिख रहा है बड़ी ही अजीब बात है। आरुशी ये सब खुद से ही कह रही थी बाद मैं वो कहती है आरुशी तू भी ये सब क्या लेकर गुम रही है जिसे तुम। इतने दिनों से कहा कहा नहीं दून रही थी अब वो तुम्हारे सामने है और तुम क्या लेकर बैठ गई हो। आरुशी अपने कदम धीरे धीरे बैट पर सो रहे इनसान की तरफ बड़ा रही थी आरुशी बैट के पास पोहच कर बढ़े ही। आराम से बैट और उस इंसान के पास बैट पर लेत जाती है और उस इनसा इनसान को देखने में इतना खो गई थी कि उसे इस बात का पता ही नहीं चला वो इनसान अपनी आखे खोल कर उसकी तरफ ही देख रहा था वो इनसान जब आरुशी को खुद को यूर निहारता पता है तो एक जटके के साथ वो आरुशी को खुद के नीचे करता है और खुद उसके उपर आकर उसके होटों को अपने गिराफ्त में ले लेता है। आरुशी की तो पहले समझ में ही नहीं आ रहा है कि उसके साथ क्या हो रहा है पर जब वो अपने होटों और हो रही। हरकत से अपने होश में आ गई तो वो अपने दोनों हाथों का हार बना कर उस सक्स के गले डालती है और वो भी उसे किस करने लगती गई आरुशी का साथ पाकर वो इनसान अपनी छोटी सी किस को एक पैशनित किस में बदल देता है वही आरुशी का पीछा करने वाला सक्स जब उसको अपने सामने के घर में जाते देखता है तो उसके चेहरे पर देविल स्माइल आ जाती है वो खुद से ही कहता है आज तो आरुशी मैडम खुद ही अपना शिकार करने शिकारी के पास आ गई लगता है इतना कहकर वो वहाँ से अपने कार वापस मोड देता गई और जाते वक्त एक बार उस घर को तरफ देख कर कहता है लगता है अब मेरा यहाँ पर कोई काम नहीं सब अरब संभाल लेगा और उस आरुशी को अब उसके द्वारा किये गए हर एक गलत काम की सजा मिलेगी इतना कहकर वो सक्सिती बजाते हुए वहाँ से अपनी कार को स्पीड बढ़ाते हुए वहाँ से चला गया अरब जब आरुशी के चेहरे और सुकून देखता है तो उसको अच्छा नहीं लगता उसका चेहरा गुस्से से लाल होने लगता है वो वेक जटके के साथ आरुशी को खुद से अलग करता है और बैट से उठकर खड़ा हो जाता है अचानक अरब के धक्के से आरुशी खुद को सबल नहीं पाती बैट से नीचे गिर जाती है जिससे उसकी कमर में हलकी सी चोट लग जाती है आरशी को जब समझ मैं आता है उसके साथ क्या हुआ है तो उसके चहरे पर गुसे की लकीर दिखने लगती है वो गुसे से अपना सर उठा कर अरब की तर्फ देखने लगती है जो की गुसे से उसे ही गुर रहा था पर पता नहीं अरब के चेहरे पर ऐसा क्या था जिसे देखकर आरुशी का गुसा पल में गायब हो जाता है वो उठकर अरब की तरफ देखकर कहती है तुमने मुझे दखका क्यू दिया और तुम इतने गुसे में क्या लग रहे हो क्या हुआ आरुशी की बात सुनकर अरब उसके चेहरे को देखकर कहता है तुमको जानना है ना मैं इतने में गुसे में क्यू हूँ आरुशी अरब के करीब आकर उसके चेहरे को अपने हाथों में लेकर कहती है हम मुझे जानना है कि तुम इतने गुसे में क्यू हो उसकी बात पर आयुश तंज बरी हसी हसते हुए आरुशी का हाथ अपने चेहरे से दूर जटक कर कहता है मेरी गुस्से में होने बज़े तुम हो और तुम्हारी हिमत कैसी हुई मुझे चुने की दूर रहो मुझसे उसकी बात सुनकर अब आरुशी को भी गुस्सा आ गया वो गुस्से में अरब का कॉला पकड़ कर उसका चेहरा अपने सामने करते हुए कहता है क्या कहा तुमने मैं तुम्हारे गुस्से की वज़े हूँ और क्या मैंने तुमको छुआ क्या और तुम मुझे खुद से दूर होने को के रहे हो ये कभी नहीं होगा क्या तुम भूल गए उस रात का हा अब तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे हो सुना तुमने यू आरमाइन उसकी बात पर अरब खुद का कॉला उसके हाथ से छुढाते हुए जोर जोर से हसने लगता है वो आरुशी की तरफ देखकर अपनी हसी कंट्रोल करते हुए कहता है मैं तुम्हारा हूँ ये कौनशी गलत फैमी पाल की है तुमने और क्या कह रही थी तुम वो रात भूल गए क्या कौनसी रात था एक मिनट एक मिनट तुम तुम्हारे बर्थडे वाली रात के बारे में तो नहीं कह रही हो या फिर उस दिन क्लब वाली रात हा आरुशी को अरब किस बात पर हस रहा है समझ मैं नहीं रहा था उसको अब गुस्सा आने लगता है वो गुस्से मैं कहती है हा मैं उसी रात के बारे मैं पुछ रही हूँ देता है और अपनी लाल आँखों के साथ इसके आँखों मैं देखकर कहता है मैं तुम्हारा नही हूँ समझी मैं बस अपनी रूही का हूँ और मरते दम तक उसी का रहूंगा और तुमने ये क्या लगा रखा है मैंने तुम्हारा फायदा उठाया है मैं तो तुम जैसी लड़की के कभी अपने मून तक न लगाओ और रही बात तुम्हारे बर्थे और प्लब वाली रात्तों की भी तुम्हारे साथ हुआ वो सब तुम्हारी imagination है समझी और अभी भी जो तुम किस समझ रही थी वैसा कुछ भी नहीं हुआ है ये सब तुम्हारे दिमाग का बहम है इतना कहके वो आरुशी का गला छोड़ देता है आरुशी अरब के छोड़ते ही नीचे जमीन और बैथ कर जोर जोर से खासने लगती है उसकी आँखों से पानी आने लगता है अगर एक मिनट और अरब ने उसका गला एसे ही पकड़ा होता तो वो आजस दुनिया को अलविदा कहती खुद की सासो को नॉमल कर वो अरब की तरफ देख कर कहती है ऐसा कैसे हो सकता है नहीं तुम तुम जूट बोल रहे हो ना सच सच बताओ उसकी बात सुनकर अरब हस्ते हस्ते हुए अपने पॉकेट से अपना फोन निकल कर उसके आगे करता है और कहता है इसे देखो तुमको पता चल जाएगा ये इस रूम की लाइफ फुटेज है इस रूम में कमेरा लगाया है तुमको सब पता चल जाएगा आरुशी एक नजर अरब को देखती है और फिर उसके हाथ में मुझूद फोन को और उस फोन में थोड़ी देर पहली की फुटेज देखती है जब वो इस कमरे में आई थी तब से तो वो उस फुटेज को पूरी देखने के बाद शुक हो जाती है वो कहती है नहीं नहीं ऐसा कैसे हो सकता है अरब उसके हाथ से फोन निकल कर उसमें और दो CCTV फुटेज प्ले करता है जिसे देखने के बाद तो आरोही के होश में उर जाते है वो अपनी जगह पर जम जाती है उसे ऐसा देखकर अरब उससे कुछ दूरी पर जाकर सोफे पर बैठ जाता है और उसको इस तरह शोक देखकर उसके चहरे पर स्माइल आती है हो खुद से ही कहता है आतिशी राजावत ये तो बस सुरवात है अभी तो तुमको और भी बेहत कुछ देखना बाकी है मैंने तुमको पागल खाने ना बेजा तो मेरा नाम भी अरब नहीं तुम्हारी बजे से जो हालात आज मेरी रुही की है उससे भी बियानक हालत तुम्हारी कर दूनगा अभी तो सुर्वात हुई है वही दूसरी तरफ अयान ने अनाया को सबल लिया था और दोनों ने ही मिलकर सुर्भी और डेविट को मज़ा सिखाने का बेहद ही सॉलिड प्लान बनाया था और अब बेहद ही जल्द उनके लाइफ से मायरा नाम का दुश्मन भी जाने वाला था दूसरी तरफ हर्शवर्धन जी और अखिलेश मित्तल कुश और लव के साथ मिलकर कुछ अलगी प्लानिंग कर रहे थे जिससे अयान और अनाया अंजान थे अखिलेश मित्तल दादू के स्टडी रूम में इस वक्त हिच्शावर्धन यानि की अनाया के डैड और लव कुश मोजूद रहे चाटो के चेहरे के एक्स्प्रेशन सीरियस थे दादू अपनी सीरियस आवाज में कहते है प्रिंसेस को देवराज और सिया के बारे में सब पता लग जुका है उनकी बात सुनकर हर्शवर्धन कहते है डैड अब क्या करना है मैंने भाई को कितनी बार समझाया था थोड़ी देर शान्त रहिए कुछ भी ऐसा काम ना करिए कि आप पर शक हो या भावी पर उन दोनों ने मेरी बात मानी ही नहीं अब क्या करना है आगे लव कहता है अब हमको पहले भी सावधानी से काम लेना होगा छोटे पापा ऐसा नहो कि अनुको हम पर भी शक हो पता है ना आपको वो कितना शातिर है लव की बात पर कुछ सहमती जताते हुए कहता है हा दादू और छोटे पापा हमको बेहद ही सावधानी से आगे क्या करना है इस बारे में सोचना है और हर कदम फूख फूख कर लेना है उस देविल को हम पर बिल्कुल भी शक नहीं होना चाहिए लव और कुछ की बात सुनकर हर्शवर्धन जी अपने चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान लिए उन दोनों की तरफ देख कर कहते है अब तक उसको हम पर शक नहीं हुआ तो आगे जाकर क्या खाक हुगा वो मुझ पर अंधा विश्वास करती है अखिलेश जी अपने बेटे की तरफ देख कर कहते है उतना भिवमत उरो हर्शवर्धन वो तुम और नहीं बलकी अपने पिता यानि की असली हर्शवर्धन का पूर और आख बंद करके विश्वास करती है तुम ये क्यू भूल जाते हो तुम भी बेहरूपिया हो अपने पिता की बात सुनकर बेहरूपिया हर्शवर्धन मित्तल के चेहरे की मुसकान गायब हो जाती है वो अपने पिता की तरफ बिना किसी भाव के देखते हुए कहते है हा तो बेहरुपिया ही सही पर अब उसके लिए मैं उसका डैड हूँ और आप मुझे बेहरुपिया कह रहे हो तो आप थोड़ी ही उसके असली दादू हो और फिर वो लवकुष की तरफ देख कर कहते है और नहीं तुम दोनों उसके असली भाई लवकुष हो उनकी बात पर उन सभी के चेहरे पर मकारी बरी स्माइल आ जाती है लव कहता है हा माना की हम उसके असली भाई नहीं है पर ये जो हमारे चेहरे पर मास्क लगाया है ना वो हमको बिल्कुल उसके भाई ही बनाते है उसकी बात सुनकर कुछ कहता है हा बात तो सही कही डैड लवने पर मुझे एक बार समझ नहीं आता हूँ सनाया मित्तल कि ऐसा इतनी शक्तिया है फिर उसको इस बारे मैं कैसे पता नहीं चला कि हम उसके अपने नहीं बलकी अपनी के चेहरे मैं उसके दुश्मन है उसकी बात पर अखिलेश मित्तल कहते है उसकी शक्तिया अभी भी इतनी नहीं है कि वो हूँ पहचान सके उसके लिए हम ही उसका परिवार है इसलिए उसका शक कभी भी हम और नहीं जाएगा पर उस नालायक देवराज मित्तल की एक गलती से लिए ही ये दोनों कोई मुसीबत ना बन जाए। लव अपने दादू की बात से सहमत होता हुए कहता है हा दादू आप बिलकुल सही कह रहे हो वैसे भी मुझे वो दोनों बेवकूफ बिलकुल भी अपने मॉम डैड के रूप में पसंद नहीं है मैंने आपको पहले ही कहा थ कि उन दोनों को मेरे मॉम डैड मत बनाओ वो दोनों दिखने से ही कितने बेवकूफ दिख रहे थे और अब पता नहीं उन दोनों ने किसी इनफॉर्म कर दिया है मित्तल फैमली इस वक्त कहा और है इस बारे में हर्शवर्धन लव की बात पर कहते हैं लव तुम उस बात को छोड़ो वो कोई तुम्हारे असली के मॉम डैड नहीं है अबिस सारी बातों को छोड़ो और हमारे असली मिशन पर कंसेंटरिट करते हैं जिसके लिए हमने पूरी मित्तल फैमली को कैद करके हम उनके जगह उनका असली रूप लेकर यह पर आये हैं हर्शवर्धन की बात स सुनकर सभी को अपना असली मिशन याद आया है और वो चारों की आगे क्या करना है उस बारे में डिसकशन करने लगते हैं वही दूसरी तरफ इस सबसे अंजान अनाया इस वक्त बड़े ही सुकून से अयान के बाहों में सो रही थी अयान जोकी अयाना के बालों को सहला रहा था उसके आखों में दूर दूर तक नीट का कत्रा भी नहीं था वो अयाना के चहरे की तरफ देखता है जिसमें सुकून नजर आ रहा था जिसे देखकर उसके चहरे पर भी हलकी समाइल आ जाती है वो उसके प्यारे से चेहरे को निहारते हुए कहता है बेबी मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा मैं तुम और आंच तक नहीं आने दूंगा बेबी तुमको पता है मुझे न तुम्हारी पूरी फैमली का बेहेवियर कुछ अजीब सा लगता है जबसे हम ये पर इस आइलेंड और आए है तब से मुझे दादू नहीं वो पहले वाले दादू लगते है और नहीं हर्शवर्धन अंकल वो पहले वाले हर्शवर्धन अंकल अयान ये सब अयाना के चेहरे की तरफ देखते हुए के रहा था जो कि उसकी कुछ बात सुन ही नहीं रही थी और नहीं सुन सकती थी क्योंकि वो अयान के बाहों में सुकून से गहरी मीद में चली गई थी अयान अयाना के माथे पर किस करके उसके बालों को सहलाते हुए कहता गई बेबी तुम बिल्कुल भी चिंटा मत करो मैं तुमको कुछ होने नहीं दूंगा सबसे पहले मुझे दादू अंकल और लव कुछ के बारे में पता लगाना होगा इतना कहकर अयान अपना फोन निकल कर अपने खास आदमी को मैसेज कर देता है और फिर अपना फोन साइड में रख कर कहता गई अब बेहद ही जल्द ही जो भी है हो सामने आएगा कि आखिर मेरा शक सही है या गलत वही दूसरी तरफ देवांच से इंडिया जाने की ओर वहा और मित्तल परिवार और खास करके अनाया की सेफटी की पूरी तैयारी कर ली थी वही मुसकान इस वक्त आइलेंड के बाहर कुछ ही दूसरी पर अपनी स्पेशल बोट में थी वो वहा से सुर्भी और देविट पर नजर रख रही थी जब काफी देर तक उनकी तरफ से कुछ हलचल नहीं होती उनकी बोट को एक ही जगह पर तिका हुआ देखकर सुर्भी अपनी दूर्बीन निकल कर अपने सामने कुछ ही दूरी और खड़ी बोट को अच्छी तरह से स्कैन करने लगती है बोट पर उस वक्त कितने आदमी है उनके पास कोन-कोन से हत्यार है वही इस वक्त बोट के अंदर का माहूल कुछ और ही था देविट अपने सामने खड़े आदमी पर चिला रहा था और उसके पास मैं ही सुर्भी खड़ी थी जो की दिखने से ही बेहद ठकी हुई नजर आ रही थी डेविट अपने सामने खड़े अपने आदमी पर चिलाए जा रहा था जॉन कहता है तुम मैं जरा भी अकल नाम की चीज नहीं है क्या तुमसे वो छोटा सा गैजेट जैसा तूट सकता है उसमें वो सारी जानकारी थी जिससे हम आसानी से उस आइलेंड मैं एंटर कर सकते है उपसे अब हम उस मायरा से कोई कॉन्टेक्ट भी नहीं कर सकते है क्यूंकि जिससे हम उससे कॉंटेक्ट कर रहे थे वो तो तुमने तोड़ दिया अब क्या करेंगे डिविवद इस वक्त बेहत गुस्से मैं था वो गुस्से मैं अपने सामने खड़े आदमी पर चिलते हुए कहता है अब ये पर खड़े क्यूं हो चले जाओ ये से मुझे अपना ये सड़ा हुआ मून फिर मत दिखाना निकलो ये से नहीं तो अभी देते हाथों से बेमौत मरोगे डेविद से के गुस्से से वो गार्ड इतना दर गया था कि वो डेविद के वहा से जाने को कहते है वहा से चला गया था अब उस रूम में सिर्फ डेविद और सुर्भी ही बचे थे और उनके सामने टेबल पर मायरा द्वारा बेजा गया वो छोटा सापक्षी जो की अब तूट गया था अब वो किसी भी काम जा नहीं रहा था सुर्भी उस गैजेट को अपने हाथ में लेकर कहती है डेविद क्या ये अब हमारे किसी भी काम जा नहीं रहा उसकी बात पर डेविद जो पहले से ही गुसा था और सुर्भी के सवाल से उसका गुसा और बढ़ गया और सुर्भी का गला पकड़ कर उसको हवा में लटकते हुए कहता है बेवकूफ लड़की क्या तुमको सुनाई नहीं देता मैं इतनी देर से उस बेवकूफ गाड़ पर क्यों चिला रहा था अगर ये किसी काम का होता तो क्या मैं अब तक ये पर हाथ और हाथ रख कर बैथा हुआ होता डेविड इतने गुस्से मैं था कि उसे खुद पता नहीं चल रहा था कि वो गुस्से मैं क्या कर रहा है वही सुर्भी के गले पर उस वैट डेविड की पकर काफी मजबूत थी जिससे वो डेविड का हाथ अपने गले से हटने के लिए छट पता रही थी वो डेविड को खुद को छोड़ने को के रही थी पर डेविड के उपा कौन सा भूत सवार था कि उसे कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था अब जब सुर्भी को सास लेने में दिकत होने लगी थी उसे ऐसा लग रहा था अब वो जिंदा नहीं रहेगी पर तभी डेविड उसका गले पर से अपनी पकड़ धीली कर देता है और उसे बैद पर पटक कर उसके उपर आकर उसके उपर अपना गुस्सा उतरने लगता है सुर्भी जिसकी पहले ही हालत देविड के खुद का गला पकड़ने से काफी खराब थी वो अब देविड के खुद के साथ जबरदस्ती करने से और खराब होने लगी थी उसके अंदर तो अब देविड को खुद से अलग करने तक की जान नहीं बची थी वो बस अपने साथ हो रही जबरदस्ती को अपनी आगों से देखने अलावा कुछ नहीं कर सकती थी सुर्भी उपा सेलीग की तरफ देखते हुए कहती है अनाया ये सब तुम्हारे और तुम्हारी फैमली की बज़े से हो रहा है इसका बदला मैं तुमसे लेकर ही रहूंगी और तुम्हारी उस फैमली से भी तुम लोगों को मैंने खून के आशुना रुलाया तो मेरा नाम भी सुर्भी मित्तल नहीं दूसरी तरफ कालकेया अपने साथियों के साथ काली पहारी के उपः पोहाच चुका था पूरी पहारी चाधमे की विज़े से कालकेया को छोड़कर उन चारों की हालत काफी खराब हो गई थी जॉन अपने पास में ही चल रहे विकरांत को धीरे से कहता है यार विकी मैं अब बहुत ठक गया हूँ अब तो हम इस पहारी के उपः भी आ गए है अब और कितना चलना है कहा पर है महागुरू उसकी बात सुनकर विकरांत कहता है ठक तो मैं भी गया हूँ जॉन और चिंता मत करो अब बस कुछ ही देर चलना है हम जल्द ही महागुरू के पास पांच जाएंगे और तुम चिंता मत करो वहाँ पर जाते ही हमारी सारी ठकान खत्म हो जाएगी जौन केहता है विकी तुम सच कह रहे हो ना विक्रान्त कहता है हा मैं सच कह रहा हूँ और इस बार के बारे मैं मैं सच कह रहा हूँ या जूठ ये तुमको वहाँ पर जाकर ही पता चल जाएगा दोनों एसे ही एक दूसरे से बाते करते हुए कालकेय के पीछे चल रहे थे उनको पता नहीं चल की वो कब काली पहारी पर बने एक रहस्य मैं गुफा के अंदर पोहच गए उस गुफा के अंदर पैर रखते ही सब की ठकान पलबर में गायब हो जाती है ऐसा होते देखकर जौन के चहरे पर एक लंबी सी मुस्कान थी जिसे देखकर विक्रांत के चहरे और भी हलकी सी स्माईल आ जाती है उस गुफा के अंदर एक पत्थर पर उनको महागुरू अपनी साधना में लीम बैठे हुए दिखाई देते हैं उनको देखकर सबके चहरे पर स्माईल आ जाती है कारकेय तो महागुरू को देखकर ही बेहत प्रसन नजर आ रहा था आखिर क्यों ना आए उसके सारे सवालों के जवाब जो उसको आज मिलने वाले थे जिससे वो एक कदम और उस दिव्यते जस्वी महाशक्ती शाली हीरे को हासिल करने पे पास आ जाएगा तो आगे क्या होने वाला है आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर शेर करें So, अभी कहानी जारी रहेगी, so don't forget to share your review and comment your best part of a story, और अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, सब्सक्राइब करने के बाद ना घ अपलोट करूँ, तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे,